दिल्ली में S.Y.L. को लेकर के एहम बैठक जो है वो जारी है हर्याना पंचाब के बीच ये बैठक हो रही है ये बड़ी ख़बर आपको बता रहा है S.Y.L. के मुद्ध को लेकर के बैठक लगातार जारी है बैठक में हर्याना पंजाव के मुख्यमंत्री मुझजूद हैं केंद्रिय misunderstanding पॉपकर बिच यह महत्वर्ण बैठक सुरीप में हर्याना पंजाव के मुख्यमंत्री मचूद हैं केंद्रिय जल्शक्ति मंत्री की अध्यक्षता में ये बैठक हो रही है 19 जनवरी को सुप्रीम कोट में मामले में सुनवाई होनी है और इससे पहले ये बैठक काफी महत्पूर्ण एक बार और पहले ये बैठक हो चुकी है तब चंडीगर में बैठक हुई थी पंजाब के मुक्यमंत्री और हर्याना के मुक्यमंत्री दोनों के बीच में बैठक हुई थी लेकिन कोई सहमती नहीं बन पाई बे नतीज़ रही थी बैठक और अब केंद्रिय जल्शक्ति मंत्री पंजाब के मुक्यमंत्री यहां पर पहुँचे हुए है और इस बैठक में हिस्सा ले रही है संजेर अठोर हमारे समधाता हमारे साथ जुड़ गए है अदिक जानकरी के साथ संजे क्या कुछ फिलाल ताज अपडेट बिल्ली में जो एक काफी एम बैठक मानी जा रही थी वो शुरू हो गई है एस वाइल को लेकर दिल्ली माज बैठक थी क्योंकि जिस तरिके लगातार काफी साथ से पिछले काफी साथ ही को Zला रहा था और लगातार हरियारा सरकार S.Y.L. का अपना हगा जो पानी है वो पंजाब से बांग रहा था लेकर पंजाब सरकार उपर सेवर्ती नहीं जता रही थी और उसी के चलते आज ही काफी एहब बैठे कमानी जा रही है दोनों ही मुक्या मंत्री अपने परतीस के S.Y.L. के जो मुद्धे है S.Y.L. को लेकर जो रनिती है जो उसको लेकर अब हरियारा सरकार एक बार फिर पर कही ना कहीं हरिया अपने हिस्ते का जो पानी है वो माजने के लिये हरियाडा सरकार पंजाब सरकार सेARA कhi ने कि अप्रोच करेंगी ते कि निवद आपके बायाथ nem के बात कि और अवर्च माटव header की दिल्ली में सरकार और अ celebrating साथ इस तरीके से पंजाफ में सरकार है हैं तो उसी की चलते loose Apelli luz समय पहले जरूर है हम बात करें एक चीज सामने निकल के आई थी जिसमें की भगवत मान के त्वारे यही का गया थै कि दिल्ली को ज़रूर पानी दे सकते हैं लेकिन अर्याडा को नहीं तो ऐसे में कहीं ही ना कहीं आप रही है अपने हका पानी माग रहा है और इसी के चलते दोनों ही मुक्या मं में मुझूद है और ऐसे में कहीं ना कहीं अब बैठक में दोनी परदेश के मुख्या मंत्री अपने अपने विशेय पे चर्चा करेंगा और उसके बाद कुछ आज एहम इस बैठक का निकल सकता है लेकिन अभी यह सारी चीजे घर्व में है क्योंकि अभी दोनों मुख्य मंत्री अपने अपने जो परसा हो है वो उनके सवाक्षे रखे जाएंगा और उन पर पहलू पर चर्चा की जाएगा और उसके बाद कुछ निर्मन लिया जा सकता है लेकिन अभी जो बैठक की मैं बात करूं करीमन आजा गंटा इस बैठक को शुरू हो गया और कहीं ना कह साड़े चार बजे शाम तक ये बैठक चलेगा और उसी के बाद इस बैठक में क्या निर्मन लिया जाता है वो देखने वाली बात होगी इते अंदर सजे इस बैठक के बाद क्या कोई प्रेस कोंफरेंस का भी कारकरम रखा गया है ताकि उसमें जानकारी दी जा सके क्या इस बैठक में फैसला लिया गया जिन बातों पर सहमती बनी और क्यों अगर सहमती नहीं बनती तो क्यों नहीं बन पाती जो बिल्कुल जिस तरीके से सारे चार बजे शाम तक ये बैटने चलेगे और उसी के बाद देखा जाएगा कि आखिरकार क्या दोनों मुख्यमंतरी स्यूक तोर पर एक प्रैस वार्टा करेंगे या फिर वो पीदे निकल जाएंगे क्या उनकी सहमती बन पाती है नहीं ये ग हैं जिस तरीके से आएंगा इस तुबानवे करोड़ रुपे कहीं ना कहीं हर्यारा सरकार के दोबारत दिये गए था लेकिन उस पर सरकार ने बना कर दिया था लेकिन हर्यारा सरकार उन पैसों को वापसी लेने से भी इंकार किया था सब्सक्राइब करें लेकिन अभी तक जो बैठक का दोर जारी है तमाम अधिकारी वहां मुझूद है मंत्री मुझूद है केंद्री है मंत्री गजंदर सिंग सहिकामत वहां मुझूद है लेकिन अगर बात करें जब यह बैठक शुरू हुई तो बैठक से पहले क्या केंद्री मंत्री गजंदर शेखावाद की कुई प्रिटिक्रिया सामने आई इस बैठक को लेकर संजे मेरी आवाद सुन पा रहे हैं लगता है संपक तूट गया फिर से जुड़ने की कोशिश करेंगे लेकिन एक लंबा समय हो गया है इस मामले को चलते हुए पंजाब और हर्याना के बटवारे के बाद से पानी का जो विवाद है वो लगतार चलता रहा है लेकिन एस वायल नहर को लेकर के जो एक योजना पर योजना जो शुरू करने की कोशिश की गई थी ततकालिन सरकार की तरफ से वो सीरे नहीं चड़ पाए हर्याना को हर्यान कि हाक में फैसला सुनाया गया लेकिन उसके बावजूद भी पंजाब सरकार में जो भी राजनितिक दल होते हैं जिस भी किसी राजनितिक दल की पंजाब में सरकार होती है वो सुप्रीम कोट का भी फैसला लागू करवा पाने में कहीं न कहीं असफल हो जाते हैं और यह त अवाम वहाँ पर कई वरिश्ट अदिकारी भी मौजूद हैं बैठक चल रही है और उसी बैठक की ये तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं एक्स्क्लियूजिव तस्वीरे हरियाना न्यूस पर एस्वाईल को लेकर के ये बैठक शुरू हो गई ये बैठक जारी है लगातार चर्चा यहां पर चल रही है एस्वाईल के मसले पर दश्कों पुराना ये मसला और इस मसले पर बैठक चल रही है और एक बार फिर से ये बैठक इससे पहले भी एक बैठक हो चुकी है मुख्यमंत्री भग्मंत्मान ने हाथ जोड़ करके ये साफ तोर पर कह दिया था कि हमारे पास सरप्लस पानी नहीं है जो हम दूसरे राज्ये को दें तो इसलिए नहर के निर्वान का तो सवाल ही नहीं उठता इस तरह की जो बाते हैं वो कही गई और तमाम राजनितिक दलों के निताओं की तरफ से भी अपना अपना पक्ष रखा गया बात अगर पंजाब की करें तो पंजाब के तमाम राजनितिक दलों का एक ही मत कि हर्याना को एक भी बूंद पानी नहीं देंगे तो वहीं हर्याना के भी तमाम राज्योंतिक दल इस मामले में यह बात कहते हुए नजर आए कि हर्याना को हर्याना के हक का पानी मिलना चाहिए अपने हक का पानी हर्याना के राज्योंतिक दल मांगते हुए समय समय पर नजर आए और दोनों राज्यों की सरकारों की बीच बैठकों का दोर लगातार चल रहा है समय समय पर बैठके होती हैं लेकिन बैठके अक्सर बेनतीजा ही रहती है अगर समझोता हो भी जाता है तो उसके बाद जब implementation की बात आती है तो वहाँ पर मामला बिगड़ जाता है और ऐसे ही अब एक बार फिर से ये कोशिश हलांकि ये देखने वाली बात होगी कि कितनी सार था कि ये कोशिश रहने वाली है कि इंद्रियों जलशक्ति मंत्री गजंद्र शकावात की तरफ से कोशिश की गई दोनों राज्यों के मुख्य मंत्रियों को बुलाया गया है क्योंकि 19 तारीक को सुप्रीम कौर्ट में बैटक होनी है सुप्रीम कोट में सुनवाई हैं इस मसले पर एक बार फिर से पिछली बार की सुनवाई में दोनों राज्यों की सरकारों को यादिश दिया गया था लेकिन समदान निकलता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है आफ दूसरे दोर की बैटक है इस सुनवाई के बाद और 19 तारिक को 19 जनवरी को एक बार फिर से सुनवाई होगी उसमें भी देखना होगा कि तीनों पक्षों की तरफ से क्या कुछ वहाँ पर अपनी बात रखी जाएगी मैत्वपूर्ण दो पक्ष हरियाना और पंजाब और इसके लावा केंदर सरकार भी इसमें मद्यस्ता की भूमी का निभा रही है लेकिन मद्यस्ता नहीं हो पा रही है लंबा समय हो गया इस मामले को और अब तक भी इस मामले को कोई समदान निकलता हुआ दिखाई नहीं दे रहा हाला कि एक बार फिर सिंगे बैटक और इस बैटक से काफी उमीदें हैं काश इस बैटक में ऐसा हो पाए कि हर्याना को हर्याना के हग का पानी मिल पाए और दोनों राजियों में किसी बात को लेकर कि कोई सेहमती जरूर बने ऐसी कोशिश जरूर है लेकिन ये देखने वाली बात होगी कि बैटक के बाद क्या कुछ फैसला लिया जाता है इसके बैठक बुलाई गई हैं दोनों राज्यों के मुख्यामंत्री इस बैठक में मौजूद हैं अधिकारी मौजूद हैं कि इंद्र सरकार के भी अधिकारी मौजूद हैं और इस मसले का समाधान निकालने की कोशिश कोई रास्ता निकालने की कोशिश न्यूस रूम से मेरी सहयोगी जोती सांगवान मेरे साथ जोड़ गई है आधिक जानकारी के साथ जोती फिलाल क्या कुछ ताज अपडेट इस मामले में मिल पा रही बिलकुल अपडेट ये कि हितिंद्र बैठक जारी है हर्याना और पंजाब की सीम के साथ केंद्र जलशक्त है हितिंद्र हम जानते हैं कि पंजाब पर ही टिकाख है अदालत का फेसला आ चुका कि हर्याना से सभी दल कोई भी पारटी सरकार में रही हो या कोई भी पारटी विपक्ष में भी क्यों ना रही हो बार बार ये कहा जाता रहा कि हर्याना को हर्याना की अधिकार का पानी मि साथ ही केंद्री जलशक्ती मंत्राले का क्या कुछ कहना रहीगा चुंकि बार-बार इंकार किया जाता रहा है हलांकि हिसार में जब भगवंत्मान आये थी तो उनकी उरते कहा गया कि बैठकर बातचीत से हल निकलना चाहिए चुंकि पानी पंजाब के पास भी नहीं है और सम इतना के चुंकि हर्याना और हर्याना के सीम का क्या स्टेंड रहने वाला के यह हम सभी वखो भी जानते हैं चुंकि हर्याना तो निरंतर पानी मांगता ही रहा है आज भी हर्याना के सीम बनुहर लाल की ओर से कहा जाएगा कि जो समझोता हुआ था उसके तहदिस की लड़ा इस्वाइल का पानी माना जाता रहा के हलांकि आया कभी नहीं पानी इसमें भी कोई दोराई नहीं तो अगर ये पानी हरियाना को मिल जाता के तो हरियाना में जो एक बड़ा हिस्था डार्ट जोंग है जो दक्षिन हरियाना के बहां कि किसानों के लिए एक बहुत बड़ा व पंजाब में यह कहा की नहीं कि हर्याना को उसके हग का पानी मिलना चाहिए तो आज क्या कुछ कहते हैं भगवंत्मान देखना होगा जाहिर है मीडिया से भी बातचीत करेंगे बैठक के बाद फिलहाल आपने जानकारी पूछी तो बैठक फिलहाल जारी है लेकिन जोती अग हंगामा देखने को मिला था पंजाब में तवाम सियासी दिलों की तरफ से प्रेस कोंफरेंस की गई खास्तों पर शिरोमनी अकाली तरफ अकाली दिल की तरफ से कई बड़ी बाते कई थी कि एक भी बूंद एक भी टपका पानी का हर्याना को नहीं देंगे लेकिन इस बार दूसरे दोर की बाचीत हो रही है कुछ महीनों के बाल तो ऐसा कुछ हंगामा तो कहीं दिखाई नहीं दे रहा है उस वक्त एक पोलिटिकल प्रेशर बहुत ज्यादा हावी था लेकिन अब उतना हावी नहीं है भगवनमान के ओपर तो कुछ उम्मीदे हो सकती है कि एक सार कार नहीं नहीं बनी थी अक्टूबर भी वैठक होई और उसके बाद तो भगवनमान अससे पहले भी भगवनमान अपना स्टेंड पूरी तरह से क्लियर कर चुके हैं कि हम पानी हर्याना को नहीं देने वाले क्योंकि पानी कहीं रही और अब भी अब भी जाहिर के अध्यक्ष का ये कहना चुकि बहुत दिल्चस्प है कि कभी किसी पार्टी के रास्टी अध्यक्ष की ओर से जिसमें हम रास्टी पार्टी उनकी बात करते हैं कॉंग्रीस की बात करें मिजेपी की बात करें कभी ये नहीं कहा गया कि पंजाब के पास पानी नहीं अर्बिन हर्याना से आते हैं केजरिवाल लेकिन उसके बावजूर भी नहीं कहा गया कि हर्याना को पानी मिलना चाहिए हाँ ये जरूर कहा गया कि पी-म उनके साथ चाई पीए उन्हें चाई पर बुलाएं वो सुझाओ देंगे और पी-म ही कोई समधान निकाल सकते हैं तो आपने कहा कि पिछली बार विरोध था तो चुंकि शुरुवात थी पार्टी को या सरकार को दबाव में लेने का प्रियास था इस बार कोई बवाल नहीं है चुंकि जलशक्ती मंत्राले की उर से बैठक बुलाए गई है दिल्ली में बैठक हो रही है सभी को पता कि पंजाब का है पंजाब के सीयम का क्या कुछ कहना रहेगा कि पंजाब के पास पानी अतिरिक्त नहीं है नहीं दे सकते चुंकि बार-बार अजालत का फैसला आने के बाद बार-बार अजालत से जीतने के बाद भी अगर सरकारी या अगर दल हर्याना को पानी नहीं दिला पाती तो उसके बाद आशा या उम्मीद बहुत कम बच्तिक है चुंकि इससे पहले भी बुलिटिन में हमने बात की कि सुप्रीम कोट में जो सुनवाई होनी है उससे पहले केंडर को रिपोर्ट भी दाखिल करनी है तो आज की बैटिक पर ही डिपेंड करेगा कि क्या कुछ कहा जाएगा रिपोर्ट में लेकिन बार बार फैसला आ जाने के बाद भी क्यों ये फैसला लागू नहीं हो पाता क्यों कोट के सुप्रीम कोट के फैसले को भी दरकिनार करने की कोशिश की जाती रही देखिए यही दाजनिती है मैंने कहा भी तेंद्र की दाजनिती कहीं न कहीं मजबूर भी करती है कानून का श्यासन के देश में समिधान की व्याख्या करने को अदालत ही है लेकिन उसके बावजूद भी कानून का या अदालत का ही कहान नहीं माना जाता है कोई ने कोई पक्ष चुंकी बाद में भी अदालत में चला गया अब 2016 में पैसला आया कहा गया कि केंदर निर्मान करवाई लेकिन केस एजन्सी से निर्मान करवाई इस बात खुले कर भी अदालत में चले गए तो एक तो बार बार यह हवाला दिया जाता है कि मामला अदालत में है मामला अदालत में चल रहा के और पंजाब साथ साथ इनकार करता रहता के सुप्रीम कोट ये भी कह चुका के केंदर निर्मान करवाई केंदर मध्यस्ता करे सुप्रीम कोर्ट ये भी कह चुका कि क्या सुप्रीम कोर्ट ही नहर का निर्मान अब करवाएगा ये भी कहा जा चुका कि कि बैठ कर बात करें बातचीत से समाधा निकाले इतना जरूर साफ है कि सुप्रेम कोड ने हर्याणा को हर्याणा का हक दिये जाने नहर का निर्मान किये जाने के निर्देश जरूर दिये हैं लेकिन मामला अभी ब्यादालत में है हितिल जी लेकिन जोती अगर आज की बात करें सामने आई है कोई प्रतिक्रिया सामने आयों किसी की थी पिछले चुनाव की जब हाँ बात करते हैं 2017 में अमरिस्टर में पीम की ओर से कहा गया था कि पाकिस्तान जो पानी जा रहा के उस पानी को रोका जाएगा हरियाना राजस्तान पंजाब सभी किसानों के प्यास बूजाए जाएगी तो ये बात उस वक्त कही गई थी उसके बा हैं के इंडरी जलशक्ती मंत्री के साथ पहली भी बैठक कोई चैप्टन जब सीएंव होते थे वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरीए वो जूड़े थे आज पंजाब के सीएं भगवन्त मान के हरियाना के सीएं बनोहरलाल केंडरी मंत्री शिखावत मुलाकात कर रहें हैं बात कर रहेंगे साथ याधिकारी भी है और मेडिया से बात्चित का ऐसा है कि बैठक के बाद क्या कुछ वो कहेंगे क्या रियक्शन उनका आता कि इस पर सभी की निगाखेंगे लेकिन बाते ये भी होती है जो पंजाब का पानी है वो पाकिस्तान पहुंच जाता है वो भी होता है ना पंजाब की खित में जाता है ना हर्याना वालों को मिल पाता है ये तो अंतरास्टी संधी है हलाएं कि इसमें भी दिल्चस पिये है कि भारत अपने पानी को रोकने के लिए जब आज़ाद हुआ उस वक्त ही पाकिस्तान को पे कर चुका के पैसा दिया जा चुक है लेकिन ये अंतरास्टी मुद्दा इसके अलावा दो राजियों का मुद्दा देखिए इसमें बहुत फर्क है जो एस्वाईल का समझोटा हुआ उसी को मानने को पंजाब तयार नहीं है तो फिर ये बहुत आप कह सकते हैं कि ये बहुत दूर की बात है कि पाकिस्तान ज धेस्ता करनी चाहिए लेकिन उसको लेकर भी अभी कोई बात नहीं बन पाई है तो कम से कम जो इस्वाईल का मुद्दाख है उसका समाधा निकले इसके लिए हर्यान सरकार भी प्रियास कर रही है केंद्र की भूमी का एहम हो सकती है चुंकि अदालत का फैसला भी पंजाब भी नहीं करती है अगर राजिती चाहती या इच्छा शक्ती होती एक बिल होती तो शायद ये मुद्दा पहले भी आप कह सकते हैं कि इसका समाधान हो सकता था हितेंद्र लेकिन आज देखना है क्या कुछ रहता के और पाकिस्तान को लेकर तो बात नहीं किवल की जाती है लेकिन S.Y.L. जिस पर देश की सबसे बड़ी अदालत फैसला दे चुकी है क्या उस फैसली को माना जाए इस दिश्या में कोई बड़ी बात आज होती है क्या कहा जाता के 19 जन्वरी की सुनवाई में क्या कुछ होता के इस पर ये अपने आप में बहुत दिल्चस्व अपन जिबलकुल हितिंदर मैं आपको बताना चांगा लगातार आदे गंटे से बैठक का जो दोर है वो जारी है इसमें हरियाना के मुख्य मंत्री वनहोडाल खटर और पंजाब के मुख्य मंत्री भकवतमान मौजूद हैं साती साथ जल और सक्ती मंत्री गजेंदर सिंग की अपने हकी लडाई के लिए लगातार जो लडाई है वो जारी थी और अपने हका जो पानी है उसकी मांग उठारत और इसी के चलते आज दिल्ली में काफी अहम बैठक माने जा रहे हैं और इस बैठक के बाद कुछ आज निरनायक फैसला है जो देखने को मिल सकता है क्योंक आखिरकार अभी तक क्योंकि पिछले काफी सालों से लगाता रहा है जो मुद्दा है वो गर्माता रहा है और इसी बीच इस बैठक में तवाम दोनों ही परदेश के जो अधिकारी है वो भी मौजूदा और अधिकारियों से भी रिपोर्ट मंगी जाएगी आखिरकार क्या बाद है क्या पर यानि की बीच में बाद है आई है जो अभी तक एस बैठक में मौजूद है तो काफी उमीदे इस बैठक से लगाई जा रही है कि आज कही ना कहीं कुछ ठोस जो फैसला है वो आ सकता है केंद्रे मंत्री है जो गजिंदर सिंग उनकी अधिक्सता में बैठ है कायोजन किया गया आप से कुछी देर में जो बैठक वो समाप्त होने वाली को कि पिछले करीबन 45-50 मिनट होगे इस बैठक को जो जा रही है और अब देखना यह होगा कि आखिरकार इस बैठक का निरनाएक फैसला क्या होता है क्या एक बर फिर सहमती बनती है क्या उसके निरने होगा वो क्या होगा फैसला होगा जी जी संजय लेकिन बैठक से पहले तीनों ही अगर बात करें कैंद्रियों मंत्री और दोनों राज्यों के मुख्या मंत्री जब बैठक में शामिल होने के लिए जा रहे थे तो इस वक्त क्या किसी ने भी कोई प्रिदिक क्रिया प्रदी है इस मसले को लेकर के बैटक से पहले चिपिल को बात करें दोनों मुख्य मंत्रिया फिर केंद्रिय मंत्रि की उनों की तरफ से इस तरीके कोई परती कि रहा नहीं दी गए लेकिन उनके चहरे पे एक स्वाइल याइन की खुशी नजर आ रहा ही थी और कही ना कहीं हो पानी है वो उसको मिल सके क्योंकि जिस तरीके से हर्याणा के मुख्य मंत्री मनहुलाल खटर की मैं बात करूँ काफी वो खुश नजर आ रहे थी इस बैठक के अंदर जा रहे थो तो ऐसे में कहीं ना कहीं वो अपनी पूरी तयारी करके आये था और जो आस्वाइल बुद किसे बैठक चल रही है और आप वहाँ पर मौजूद हैं जब से बैठक शुरू की तवी से तो क्या कुछ गैमा गैमी है क्या कोई सुत्रों के हवाले से कोई खाबर सामने आई हो या फिर कुछ और अंदेशा जी बिल्कुल हम बात करें इस बैठक की तो मीडिया को इस बैठक से काफी दूर रखा गया और साथ ही साथ दिल्ली में बैठक कायोजन किया गया मुख्य मंत्री हर्याणा के मैं बात करूँ क्योंकि बैठक में जाने से पहले उससा ही जरूर नजर अरत लेकिन आप देखन यह हुगा तमाम अधिकारियों के उपर यह तमाम चीजे हैं वो निर्बर करती है हो चाहे मैं चीफ सेकेटरी की बात करूँ या फिर जिस तरीकी से जो इंजीनियर वो एस्वाइल का काम कर रहे थे उनकी बात करें तो उनके उपर बड़ा निर्बर करता है कि आखिरकार उ लेकिन आज की बैठक में कुछ निरनायक फैसला लिया जा सकता है दोनों परदेश के जो मुख्य मंत्री है वो हैं मौजूद है तो साथ ही साथ कहीना कहीं केंद्रिय मंत्री की अद्धिक्स्ता उनकी निगरानी में तमाम अधिकारी होंगे दोनों मुख्य मंत्री होंगे तो उनकी दोनों मुख्या मंत्री की जो दलील की कैंधर मंत्री के दोनों मुक्या मंत्री की जुचा सुनेंगे जलदबाजी हो species एंमा घानदारN घाल रहा है चले नजर बनाए रखेगा संजे फिलाल बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी देने के लिए और जैसे ही ये बैटक खत्म होती है तुरंत जानकारी देंगे दर्शकों को बताएंगे कि क्या कुछ इस बैटक में रहा है